आज की वीडियो दोस्तों बहुत ज़्यादा खास होने वाली है क्योंकि इसमें मैं आपको ऐसे पॉइंट्स बताऊंगा जो आप अभी कर लेंगे तो बहुत बढ़िया है। अगर आप सितंबर का वेट करेंगे तो बहुत ज़्यादा देरी हो सकती है। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, पर उससे पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगा, अगर आप विंटर सीड्स अच्छी क्वालिटी के परचेज़ करना चाहते हैं, आप गार्डन दोस्त की वेबसाइट पर जाके परचेज़ करें, आपको वहाँ पर सभी क्वालिटी और रेंज के सीड्स मिल जाएंगे। दोस्तों सबसे पहले जो हमारे पास प्रॉब्लम आती है वो है Mealybugs की। Mealybugs या फिर आप कह सकते हैं कोई कीड़ा पतंगा जो हमारे पौधे में बहुत ज़्यादा कर्लिंग की समस्या डाल देता है। बहुत सारे लोग अभी के मौसम में परेशान हो गए इससे, क्योंकि यही मौसम होता है जो महीना होता है बारिश पड़ती है और उसके बाद Mealybugs पौधों पे बहुत ज़्यादा आने शुरू हो जाते हैं। उसको हम कैसे काबू कर सकते हैं वो मैं आपको बताऊंगा। और साथ में रोज़ में एक बहुत बड़ी समस्या रहती है कि आपके जो पौधे हैं उनके जो पत्ते हैं वो मुड़कर आते हैं या कर्लिंग की समस्या बहुत ज़्यादा आपके गुलाब के पौधों में देखी जाती है। उसके लिए आप क्या कर सकते हैं वो मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले मैं आपको ये बताऊंगा कि आप कोई भी चीज़ ना करें। पहले दो दिन आपने क्या करना है, नॉर्मल जो हमारे पास प्लेन पानी होता है बिना कुछ ऐड किए, उसको तेज़ धार वाला जो नोज़ल वाला हमारे पास स्प्रेयर होता है उसके साथ सभी जो Mealybugs हैं पौधों से हटाने हैं। इसका क्या कारण है दोस्तों, जो Mealybugs की शील्ड होती है, आप कह सकते हैं आउटर कवरिंग होती है, वो ऐसी बनी होती है कि उसके ऊपर कोई भी इंसेक्टिसाइड इस्तेमाल करने वो जल्दी से जल्दी नहीं जाता है, पौधे के ऊपर वो वैसे ही चिपका रहता है। अगर आप तेज़ नोज़ल से उसके ऊपर स्प्रे करोगे वो निकल जाएगा। और उसके बाद अगर आप नीम ऑयल स्प्रे करना चाहें वो डालें। नीम ऑयल दो एम एल आप एक लीटर पानी में डाल सकते हैं, या फिर आपको अगर आप कोई भी शॉप पे जाएंगे वहाँ पे नॉर्मल इंसेक्टिसाइड पूछिएगा कि हमें फूलों के ऊपर जो Mealybugs हैं उनको निकालने के लिए चाहिए, वो आपको ये छोटा सा एक इंसेक्टिसाइड की एक छोटी सी पाउच देंगे जिसको आप ले सकते हैं। और उसका आपने क्या करना है, करीब एक टीस्पून आपने दो लीटर पानी में डाल के हमारे जो पौधे हैं इनके ऊपर स्प्रे कर देना है। इसके साथ कोई भी Mites हैं, कोई भी कर्लिंग की समस्या है, Mealybugs हैं, ये सभी चले जाएंगे। पर उससे पह-, पहले जो प्लेन पानी का छिड़काव है दो दिन करें और उसके बाद इंसेक्टिसाइड इस्तेमाल करें। और दूसरी चीज़ है दोस्तों, हमारे पास बहुत सारे पौधे हैं, जैसे मोगरा का पौधा हो गया, कोई भी पौधा हो गया। मैंने आपको बहुत सारी पहले वाली वीडियोस में बता रखा है कि इसका मेन टाइम रिपॉटिंग का अभी बारिश वाला होता है। अगस्त के बाद अगर आप करोगे आप देरी हो जाएगी और जिसके साथ पौधा अच्छे से बढ़ नहीं पाएगा। यहाँ पे कोई भी आपके पास पौधा है उसकी आप रिपॉटिंग कर लीजिए, ट्रांसप्लांटिंग कर लीजिए। और जब भी आप ट्रांसप्लांटिंग करते हैं उसकी थोड़ी सी जो मिट्टी है वो निकाल दें, पर ज़्यादा ना निकालें, जिसके साथ जो जड़ें हैं वो पूर बिल्कुल मिट्टी उनसे निकल जाए, जिसके साथ जो पौधा है मर जाता है। थोड़ी सी मिट्टी निकालें, जो उसका रूट बॉल है पूरा नहीं निकालना है। और उसके साथ ही छोटा सा एक आप क्या कर सकते हैं, Epsom salt plus vermicompost का स्मॉल फर्टिलाइज़र बना सकते हैं, जिसके साथ पौधा शॉक में नहीं जाएगा और जल्दी से रिकवर कर लेगा। इसको आपने अच्छे से मिक्स कर लेना है और मिट्टी में आपने बीस परसेंट कम से कम गोबर खाद जरूर डालनी है। अगर आप ऐसे हैवी फीडर प्लांट्स लगा रहे हो, जैसे मोगरा हो गया, रोज़ प्लांट हो गया, इनको बीस परसेंट गोबर खाद जरूर चाहिए होती है। और साथ में आपने मिक्स करके इसको अच्छे से पानी दे देना है।
और पानी देने के बाद आपने क्या करना है, कम से कम सात दिनों के लिए इसको शेडी एरिया में रखना है। चाहे आपके यहाँ पे धूप है, चाहे बारिश आ रही है, सभी चीज़ों से आपने बचाना है। और जी ये आप जो देख सकते हो इसमें बबल्स आ रहे हैं, ये सबसे बड़ी चीज़ होती है कि इसके जो एयर पॉकेट्स हैं वो आपको पूरी तरह से भरने हैं, जिसके साथ कल अगर कोई ज़्यादा बारिश आए इसमें फंगस ना लगे। और तीसरी दोस्तों चीज़ है बहुत ज़रूरी है, बहुत सारे लोग अभी मुझसे पूछते हैं कि हम कौन सी कटिंग लगाएं। कटिंग चाहे कोई भी हो, चाहे वो सार, सारा साल चलने वाला पौधे हो, चाहे कोई ऐसा पौधा हो जैसे डेलिया क्राइसेंथेमम जो सीजनल होते हैं, उन सभी की कटिंग्स लगाने का अभी सही समय चल रहा है। और आपको मैं छोटा सा अपडेट दिखा देता हूँ जो मैंने कटिंग्स लगा रखी हैं। क्राइसेंथेमम का दोस्तों मैंने बार बार आपको बताया है कि आप अभी लगा लें क्योंकि सही समय चल रहा है और इसकी रूट सिस्टम आप देख सकते हो बहुत बढ़िया तरीके से आ रही है। और साथ में जो दूसरे हमारे पौधे हैं उनकी भी जो जड़ें हैं बन रही हैं, जो अलमांडा में है न्यू ग्रोथ स्टार्ट हो गई है। और आपको मैं ये बताना चाहूँगा जो परमानेंट प्लांट्स हैं वो जो हमारे पास रेगुलर सीजनल प्लांट्स होते हैं उनसे थोड़ा सा लेट रूटिंग स्टार्ट करते हैं, पर अपनी ग्रोथ वो पहले स्टार्ट कर देते हैं। इसके लिए थोड़ा सा वेट करें, उसको जल्दी से उखाड़ना नहीं चाहिए, इसलिए मैं यहाँ पे आपको उखाड़ कर नहीं दिखाऊंगा। विंका मैंने आपको दिखा दिया है कि जो विंका है वो भी मेरा लग गया है और साथ में जो क्राइसेंथेमम है ये भी बहुत अच्छे से लग गया है। कटिंग लगाने के बाद भी आपको इसको बारिश से बचाना पड़ेगा क्योंकि बारिश में सबसे ज़्यादा चांसेस यही रहते हैं कि फंगस ना लग जाए। कटिंग को आप शेडी एरिया या आपके यहाँ पे लॉबी में रख सकते हैं जहाँ पे एयर सर्कुलेशन अच्छा हो, पर बारिश या पूरी धूप उसको ना आए। और चौथा हमारा जो पॉइंट है वो है हमारा फर्टिलाइज़र के बारे में। बहुत सारे लोग हैं दोस्तों जो परमानेंट प्लांट्स लगाना पसंद करते हैं या फिर नए नए पौधे लगाते हैं, उनको मैं ये बताना चाहूँगा कि अगर आप पौधे नए लगाते हैं उनको उन फर्टिलाइज़र रेगुलरली दें, क्योंकि जो प्लांट स्मॉल स्टेज पे होते हैं इनको बहुत अच्छे से इंटेक चाहिए होता है। वैसे भी अगर जैसे परमानेंट प्लांट्स हैं ये अभी अक्टूबर में जाके थोड़ा सा अपना जो ग्रोथ है उसको कम कर देंगे। जब तक अगर आप इसकी बढ़िया ग्रोथ ले लोगे तो आगे आने वाले जो मौसम होगा इसके लिए उसमें ये ज़्यादा फ्लावरिंग भी करेगा और इसकी जो ब्रांचिंग है वो भी ज़्यादा होगी। फर्टिलाइज़र की अगर मैं बात करूँ कौन सा मैं इनमें फर्टिलाइज़र डालता हूँ, मेरा हमेशा सिंपल रहता है, या कंपोस्ट डाल देता हूँ या फिर केमिकल में DAP जो बहुत अच्छे से रूट ग्रोथ को एनहेंस करती है, या फिर एप्सम सॉल्ट। एप्सम सॉल्ट वैसे मैं तभी डालता हूँ अगर पौधों में पीलापन ज़्यादा आए या फिर पौधा शौक में जाए। इसीलिए अगर आपका नॉर्मल ऐसे ही मेरे वाला जैसे पौधा है ऐसे है, ये मधुमालती की एक बेल है, इसको आप अच्छे से फर्टिलाइज़र दे दे, दे देंगे और उसके बाद आप क्या करें, इसको शाम को पानी दें। जिस वक्त आपने फर्टिलाइज़र डाला है, धूप में अगर आपने डाला है तब इसको पानी ना दें, क्योंकि मिट्टी पहले से ही वो गीली रहती है। जब सूख जाएगी आप इसको बढ़िया तरीके से जो पानी से नहला सकते हैं और आपका पौधा हरा भरा रहेगा। और हमारे पास दोस्तों सबसे लास्ट वाली चीज़ है वो मैं आपको बताना चाहूँगा। बहुत सारे लोग प्रूनिंग करते हैं पर काफ़ी लोगों को रिज़ल्ट नहीं दिखते हैं प्रूनिंग के। मैं आपको इस वीडियो में पूरा रिज़ल्ट दिखाऊंगा कि प्रूनिंग के क्या-क्या फ़ायदे रहते हैं। यहाँ पे आप मेरा विंका का पौधा देख सकते हो, इस पर बहुत सारे फूल भी हैं और साथ में आप ब्रांचेस देख सकते हो, ढेरों इसमें जो ब्रांचेस हैं नई नई आ रही हैं और बहुत बढ़िया जो हेल्दी प्लांट है मेरा लग रहा है। मैंने क्या किया था, 15-20 दिन पहले इसकी जो लंबी लंबी ब्रांचेस थी मुझे बढ़िया नहीं लग रही थी, मैंने इनको काट दिया था और उसमें थोड़ी सी वर्मी कंपोस्ट 5 दिन बाद मैंने डाली थी और उसके बाद जो इसकी ग्रोथ है इतनी ज़्यादा हुई है, आप देखेंगे जो पौधा है उसका साइज़ भी छोटा है और साथ में जो नए नए इसके जो जो ब्लूम्स खिल रही हैं वो और ज़्यादा आ रही हैं। आपको मैं अभी दिखा देता हूँ इनमें कंपैरिजन, आप देखोगे कि बहुत ज़्यादा जो विंका का पौधा है ये बुशी हो गया है। ऐसे ही आप हाइबिस्कस में भी सॉफ्ट प्रूनिंग कर सकते हैं। हार्ड प्रूनिंग करने के लिए आप विंका का पौधा जो सीजनल्स होते हैं वो चुन सकते हैं और ये 20 दिन में, 20-25 दिन में मेरे हिसाब से अच्छे से फूल दे देंगे। और आप अभी देख सकते हो कितना बड़ा इसमें डिफरेंस है। उस पर प्रूनिंग करने के बाद पौधे में फूल भी कितने अच्छे आ रहे हैं और उसकी जो शेप है वो बहुत अच्छे से बन गई है, क्योंकि लंबे लंबे जो पौधे होते हैं वो अच्छे से नहीं बढ़ पाते और उनके सीड पॉट भी बनना शुरू हो जाते हैं और फूल भी अच्छे से नहीं खिलते हैं। सभी आप पौधे देख सकते हैं, मैं धीरे धीरे से सभी सभी की कर रहा हूँ, पहले मैं उस पर करना चाहता था और आप उसका रिजल्ट देख ही सकते हो। कोई भी आपके पास प्रूनिंग के लिए प्लांट पड़ा है उसकी प्रूनिंग कर दीजिए। अगर आप सितंबर में करोगे तो बहुत ज़्यादा लेट हो जाओगे। इसीलिए दोस्तों ये कुछ चीज़ें थी जो मैं आपको बताना चाहता था जो आप अपने पौधों में अभी कर सकते हैं, क्योंकि ये जो हमारे पास मौसम होता है इसमें कोई भी पौधा प्रोपेगेशन करने वाला है या फिर उसकी जो आपने ग्राफ्टिंग करनी है या फिर रिपॉटिंग करनी है या प्रूनिंग करनी है, कोई चीज़ें जो होती हैं गार्डनिंग की मोस्टली हम रेनी सीज़न में करते हैं। और साथ में कोई भी हमारा जो पौधा होता है नहीं लगने वाला होता वो बारिश के पानी के साथ अच्छा हरा हो जाता है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए और मेरी वीडियो को भी शेयर एंड लाइक कीजिएगा। अगर आपका इसके रिगार्डिंग एनी क्वेश्चन है या डाउट है आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, सो आपका मैं रिप्लाई देने की कोशिश ज़रूर करूंगा। Thank you for watching and do not forget to like, share and subscribe to my YouTube channel and also click the bell icon to get regular updates from my YouTube channel. Thank you so much.